हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Gayatri passion hindi चैनल पर। आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ सोया मेथी की सब्जी या साग, इसे आप बोल सकते हैं। इसे मैंने धुल लिया है और यहाँ पर देखिए मैं इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर ले रही हूँ और इसकी जो येलो पत्तियाँ थी उसको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। दो से तीन पानी में अच्छे से इसे वॉश कर लिया है। मैंने मेथी कट कर लिया है। अब यहाँ पर मैं सोया कट कर ले रही हूँ। इसे हमें एक प्लेट में इस तरीके से निकाल लेना है। सोया मेथी को मैं साथ ही में मिक्स कर ले रही हूँ और यहाँ पर देखिए मैंने सारी सब्जियों को कट कर लिया है। प्याज मैंने एक काटा है, हरी मिर्च, लहसुन और आलू कट कर लिया है। आलू को हमें छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करना है। इसमें आयरन की कढ़ाई को गैस पर मैंने रख दिया है। थोड़ा सा कढ़ाई गर्म हो जाए तो मैंने इसमें टू टीस्पून रिफाइंड ऑयल डाला है और ये देखिए मैंने हाफ टी स्पून जीरा डाला है। जीरे को तड़कने देंगे और यहाँ पर मैंने जो लहसुन चॉप किया था, मैंने खूब सारा लहसुन इसमें डाला है। लहसुन अच्छे से पक जाए तब तक हमें इसको भूनना है। इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दे रही हूँ ऑयल में। सोया मेथी साग में आप जितना लहसुन यूज़ करेंगे, जितना लहसुन उसमें अधिक डालेंगे, उतना ही ज़्यादा टेस्टी साग बनता है। और ये देखिए हल्का ब्राउन होने लगा है लहसुन, तभी मैंने इसमें कटी हुई हरी मिर्च डाल दी। लहसुन और हरी मिर्च अच्छे से पक जाए तब हमें एक मीडियम साइज़ का प्याज इसमें डाल देना है। ये देखिए मैंने चॉप कर लिया था प्याज, उसमें ऐड कर दिया है। प्याज भी हमारा हल्का ब्राउन होने लगा है और साथ में मैंने ऐड किया है दो लाल मिर्च, वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और इसी के साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ काश्मीरी लाल मिर्च हाफ टी स्पून। अब मैं स्पून की हेल्प से सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ ताकि हमारे मसाले अच्छे से पक जाएं। मसालों को सही मात्रा में सब्जियों में ऐड करना और उसे पकाना बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और चलिए इस पर मैं आलू ऐड करती हूँ। आलू को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया था। यहाँ देखिए मैंने आलू को कढ़ाई में डाल दिया है और इस तरीके से इसे अच्छे से मिक्स करना है। इसे हमें दो से तीन मिनट तक इस तरीके से भूनना है ताकि आलू में क्रिस्पीपन आ जाए, कुरकुरा हो जाए। ये देखिए इसी के साथ मैंने इसमें एक हरी मिर्च डाल दी है। आपको जितना तीखा पसंद हो आप अपने अनुसार उसी के अनुसार तीखा इसमें डालिए। आलू को मैंने दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लिया है। मसाले हमारे आलू में अच्छे से मिक्स हो गए हैं और इसी के साथ मैं इसमें डाल रही हूँ सोया मेथी। सोया मेथी हमें अच्छे से डालना है, नीचे नहीं गिरने पाए कढ़ाई में। और ये देखिए इसको मिक्स कर लेती हूँ।
आराम से हमें मिक्स करना है ताकि ये ज़्यादा क्वांटिटी में दिख रही है, लेकिन जब पानी छोड़ेगा तो ये इसकी क्वांटिटी कम हो जाएगी। ये देखिए कलरफुल लग रहे हैं हमारे आलू सोया मेथी के साथ में। और इसको हमें ढककर पाँच से छः मिनट तक पकाना है। यहाँ मैंने कढ़ाई को ढक दिया ढक्कन से और ये देखिए पाँच से छः मिनट हो गए हैं। अब ढक्कन को हटाते हैं। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि साग ने पानी छोड़ दिया है और स्पैचुला की हेल्प से इसको इस तरीके से मिक्स कर लें। इसकी क्वांटिटी भी कम हो चुकी है। सिक्सटी परसेंट आलू हमारे पक गए हैं और इस तरीके से हमें अच्छे से मिक्स कर दिया है और इसको हमें दो से तीन मिनट और पकाना होगा। दो से तीन मिनट हो गया है, मैंने ढक्कन को खोला और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ स्वाद अनुसार नमक। अब इसको नमक को अच्छे से सब्जी में मिक्स कर देंगे। यहाँ पर मैं मिक्स कर ले रही हूँ। हल्के हाथों से मिक्स करना है ताकि आलू जो हैं वो टूटने ना पाएँ। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और पौष्टिक तत्वों से भरपूर होती है। और ये देखिए, इसको मैंने ढक के थोड़ी देर और पकाया, इसमें क्रिस्पीपन आ गया है। अब इसको हमें ढक्कन नहीं ढकना है, खुले ही पकाना है कुछ सेकंड तक। और ये देखिए, इसमें मैं डाल रही हूँ गरम मसाला हाफ टी स्पून। मिक्स कर दीजिए गरम मसाला को। सब्जी हमारी रेडी है। तो गाइस धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।